स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel LevelUp Government Job preparation में। दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे 3 june 2020 के महत्वपूर्ण Current Affairs जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। तो फ्रेंड्स चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। तो बढ़ते हैं दोस्तों आज की वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है Yes Bank partner with which company app to launch contactless travel card. तो येस बैंक ने संपर्क रहित यात्रा कार्ड लॉन्च करने के लिए किस कंपनी ऐप के साथ भागीदारी की है? तो आपके दोस्तों ऑप्शंस हैं Cleartrip, B Redbus, C Make My Trip और डी चलो। तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों that is option number D. तो चलो ऐप के साथ दोस्तों अभी येस बैंक जो है उसने अभी पार्टनरशिप की है। दोस्तों यहाँ पे नाम आया है येस बैंक का। तो येस बैंक के बारे में आपको दोस्तों पता होना चाहिए। सबसे पहले इसके एमडी और सीईओ के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो इसके एमडी और जो सीईओ हैं उनका नाम है दोस्तों प्रशांत कुमार, राइट। आपको याद रखना है, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर इसकी स्टैब्लिशमेंट की दोस्तों बात की जाए तो 2004 में जो है येस बैंक की स्थापना हुई थी। अगर टैग लाइन की बात की जाए दोस्तों, tag line banking point of view से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसकी टैग लाइन जो है that is experience our expertise, right. तो ये दोस्तों टैगलाइन आपको याद रखनी है। अगर आप Banking की preparation कर रहे हो तो Banking पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट Current Affairs है, राइट। चलो नेक्स्ट बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है find the first private company which has sent astronaut into the space. तो पहली निजी कंपनी का पता लगाएँ जिसने अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरिक्ष में भेजा है। तो फर्स्ट कंपनी जिसने एस्ट्रोनॉट को दोस्तों स्पेस में भेजा उस कंपनी का नाम आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं air launch, B SpaceX, C NightX, D Blue Origin. तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? Option number B SpaceX ने दोस्तों अभी रिसेंटली जो है मतलब एस्ट्रोनॉट को स्पेस पे भेजा था। तो ये आपको याद रखना, ये पहली प्राइवेट कंपनी है जिसने भेजा। अगर मैं इनके सीईओ की बात करूं तो आप सभी मैक्सिमम जानते ही होंगे, जिनको नहीं पता उनको भी अभी पता लग जाएगा। दैट इज इलॉन मस्क इसके सीईओ का नाम है। दोस्तों इसका जो हेडक्वार्टर है that is in California, right. California में इसका हेडक्वार्टर है, राइट। ये भी आपको याद रखना है। और इसकी फाउंडेशन कब हुई थी, कब इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, दैट इज 6 मई 2002 को, ठीक है। तो डेट आपको याद रखनी है। चलो अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है Wajid Khan who passed away recently is a renowned. Wajid Khan जिनका हाल ही में निधन हो गया वह एक प्रसिद्ध डैश थी। तो आपको बताना है वाजिद खान क्या थे, ठीक है। तो आपके जो ऑप्शंस हैं दैट इज आर्किटेक्चर वास्तुकार, B stuntman, C athlete, D music director. तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका सही उत्तर है आपका option number D, music director थे वाजिद खान, ठीक है। अगर वाजिद खान के डेब्यू की बात करूँ तो इन्होंने डेब्यू कब किया था दोस्तों? इन्होंने डेब्यू किया था सलमान खान की एक हिट मूवी थी, उसमें इन्होंने डेब्यू किया था। उस मूवी का नाम है प्यार किया तो डरना क्या, राइट। ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हु लॉन्च्ड चैंपियंस प्लेटफॉर्म। तो चैंपियन प्लेटफॉर्म का शुभ आरंभ किसने किया? तो आपके जो ऑप्शंस हैं A president Ramnath Kovind, B prime minister Narendra Modi, C ministry of Piyush Goyal, D है मिनिस्टर निर्मला सीतारमन, राइट। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है दोस्तों option number B, prime minister Narendra Modi ji के द्वारा एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया जिसका नाम क्या है? चैंपियंस, राइट। चैंपियंस प्लेटफॉर्म जो है लॉन्च किया। अब इस जो प्लेटफॉर्म लॉन्च किया गया है इसका एम क्या है? दैट इज दोस्तों इसका एम जो है that is to empower M S M E, that is micro small and medium enterprises को एम्पावर करने के लिए जो प्लेटफॉर्म है ये लॉन्च किया गया। अब चैंपियंस की दोस्तों फुल फॉर्म क्या है, right? Creation and harmonious application of modern process for increasing output and national strength, ये है दोस्तों चैंपियंस की फुल फॉर्म, राइट। ये मैंने आपको लिख के दे दी है, आप इसको याद कर लेना। इसकी फुल फॉर्म क्या है फिर से बता देता हूँ, creation and harmonious application of modern process for increasing output and national strength, right. तो ये था दोस्तों हमारा फोर्थ Current Affairs. बात करते हैं नेक्स्ट Current Affairs की जो कि हमारे पास आया है। Who assumed charge as the Secretary Department of Chemicals and Petrochemicals। तो रसायन और पेट्रो रसायन विभाग के सचिव के रूप में किसे पदभार दिया गया है, राइट। तो ये आपको बताना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो इसके जो ऑप्शंस हैं A Ajay Pandey, B R K Chaturvedi, C S P Abhishek Kumar, D Rajkumar Singh. तो इसका सही उत्तर क्या है दोस्तों? इसका सही उत्तर आपके पास option number B R K Chaturvedi ji को रिसेंटली अभी जो है इस जो सेक्रेटरी है वो बनाया गया है किसका? Department of chemical and petrochemicals का। तो दोस्तों इसका आपने याद क्या रखना है? इसका आपको याद रखना है कि इन्होंने रिप्लेस किसको किया, राइट। इन्होंने जो रिप्लेस किया है वो किया है पी राघवेंद्रा राव जी को, ठीक है। तो पी राघवेंद्रा राव जी को इन्होंने रिप्लेस किया है आर के चतुर्वेदी जी ने, ये आपको याद रखना है। चलो बात करते हैं नेक्स्ट Current Affairs की। हमारा जो नेक्स्ट Current Affairs है वो है Name the cyclone which is heading towards the coast in Gujarat and Maharashtra. जो गुजरात और महाराष्ट्र के कॉस्ट पर दोस्तों कौन सा साइक्लोन जो है वो हिट करने जा रहा है। ये हिट, ये बताया गया कि ये साइक्लोन जो है 3 जून को गुजरात और महाराष्ट्र के कॉस्ट पे हिट करेगा, राइट। तो इसकी ऑप्शंस हैं ए अरवन, बी तितली, सी एम्फन और डी निसर्गा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी निसर्गा इसका राइट आंसर है। ये जो साइक्लोन आ रहा है दोस्तों ये क्या करेगा, गुजरात और महाराष्ट्र के कॉस्ट पे हिट करेगा 3 जून को, ये अनुमान लगाया गया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। बढ़ते हैं दोस्तों अगली न्यूज़ की तरफ। हमारा जो अगला Current Affairs है वो है Which nation has ended its relationship with the World Health Organization? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ किस, किस राज्य ने अपना संबंध समाप्त कर लिया है? तो आपकी ऑप्शंस हैं United States, B China, C Japan और डी भारत इंडिया, राइट। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है दोस्तों आपका option number A, United States ने दोस्तों अभी अपना रिलेशनशिप जो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ ख़त्म कर लिया है, ये आपको याद रखना है, राइट। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। हमारा जो नेक्स्ट Current Affairs है वो है Who among the following has been nominated by the BCCI for Arjuna Award? तो अर्जुना अवार्ड के लिए दोस्तों किनको नॉमिनेट किया गया है बीसीसीआई के द्वारा, ये आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं ए के एल राहुल, बी शिखर धवन, सी रविंद्र जडेजा और डी जसप्रीत बुमराह। तो इसका सही उत्तर क्या होगा दोस्तों? इसका सही उत्तर option number B Shikhar Dhawan ji को अभी रिसेंटली अर्जुना अवार्ड के लिए जो है बीसीसीआई के द्वारा नॉमिनेट किया गया है, ठीक है दोस्तों। इनके साथ अगर मैं बात करूं तो दीप्ति शर्मा जिनको अभी अर्जुना अवार्ड के लिए बीसीसीआई के द्वारा नॉमिनेट किया गया है, उसके बाद ईशांत शर्मा को भी नॉमिनेट किया गया है बीसीसीआई के द्वारा, ठीक है। उसके बाद राजीव गांधी खेल रत्न के लिए मैंने आपको कल बताया था कि रोहित शर्मा जी को नॉमिनेट किया गया है बीसीसीआई के द्वारा, ठीक है, ये आपको याद रखना है। चलो अब बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ। हमारी जो नेक्स्ट न्यूज़ है वो है Who was recently appointed the first female DGP of Kerala, ठीक है। तो फर्स्ट जो फीमेल है डीजीपी केरला की, किन्हें अपॉइंट किया गया है केरला के, तो आपको बताना है। आपके ऑप्शंस हैं R Sreelekha, B Komal Tripathi, C Priyanka Sethi, D Gagan Sachdeva. तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर है that is option number A, R Sreelekha ji को रिसेंटली अपॉइंट किया गया है क्या, डीजीपी ऑफ केरला, इंपॉर्टेंट है याद रखना है, ठीक है। अगर मैं अभी बात करूं तो एट प्रेजेंट ये जो थी ये थी director of additional director of police थी आर श्रीलेखा। अभी इनको क्या बना दिया गया, डीजीपी ऑफ केरला जो है बना दिया गया। और ये पहली महिलाएं बनी है वहाँ की, क्या बनी है, फर्स्ट फीमेल जो है ये बनी है केरला की, राइट। चलो अब बात करते हैं दोस्तों हमारे अगले Current Affairs की तरफ। Ashwini Bhatia has recently been appointed as the new managing director of which Indian bank? तो अश्विनी भाटिया को हाल ही में किस भारतीय बैंक के नए प्रबंध निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है?
तो दोस्तों आपके जो ऑप्शंस हैं वो हैं A P N B, B I O B, C S B I और डी सी बी आई। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है दोस्तों आपका option number C, State Bank of India के दोस्तों अभी रिसेंटली जो है मैनेजिंग डायरेक्टर चुने गए हैं, जिनका नाम क्या है? अश्विनी भाटिया। ये आपको याद रखना है। अगर दोस्तों मैं बात करूं एस बी आई की, तो एस बी आई की अगर चेयरमैन की बात की जाए, राइट, चेयरमैन की बात की जाए तो उनका नाम क्या है आप सभी को पता होना चाहिए। उनका नाम है रजनीश कुमार, राइट, ये आपको याद रखना है। एसबीआई की अगर स्थापना की बात की जाए, इस्टेब्लिशमेंट कब हुई थी, तो वो हुई थी 1 जुलाई 1955 को। इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो अगर दोस्तों स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की अगर टैगलाइन की बात की जाए तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की काफ़ी सारी टैगलाइन है, उसमें से एक है प्योर Banking नथिंग एल्स, दूसरी आती है with you all the way, और तीसरी है a bank of the common man, next is the banker to every Indian और last the nation nation bank owners. ठीक है, तो ये इसकी टैगलाइंस हैं जो मैंने अभी आपको बोली हैं। ठीक है, मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, pure banking nothing else, another is with you all the way, उसके बाद थर्ड आती है a bank of the common man, फिर आती है बैंकर टू एवरी इंडियन और last one is the nation bank on us, right. तो ये टैगलाइन है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है ये सारी की सारी टैगलाइंस जो है यूज़ करता है, राइट। और अभी जो लास्ट में मर्जर होने के बाद जो अभी जो इसकी टैगलाइन जो बनाई गई है वो है बड़े बैंक का बड़ा फ़ायदा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों तो ये हमारा लास्ट Current Affairs था। वैसे हम 10 Current Affairs रोज़ के डिस्कस करते हैं, तो रोज़ की वीडियो में आपको 10 Current Affairs मिलेंगे। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें और वीडियो को शेयर करें जितना हो सकता है अपने फ्रेंड्स तक पहुंचाए वीडियो को। ठीक है, और सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर चैनल पर नए थे तो। ठीक है friends, and have a nice day. Thank you for watching. Thank you.